नमस्ते और बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। क्या आप जानते हैं कि हर एक व्यक्ति के अंदर अगर शुगर का लेवल बढ़ा हुआ है तो उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं और होते भी हैं, लेकिन इन सब के लिए दवाइयाँ जो होती हैं, मेडिसिन्स, वो एक जैसी होती हैं, ज़्यादातर मेटफॉर्मिन। ऐसी सभी मेडिसिन्स केवल शुगर लेवल को सप्रेस करने के लिए या फिर कंट्रोल करने के लिए खाई जाती हैं, but it can not treat your disease. और यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि American diabetes association and Madras diabetes research foundation में भी ये देखा गया है कि बहुत सारे डायबिटिक पेशेंट जिन पर डीप स्टडी किया गया है, उन सबके diabetes होने के अलग-अलग कारण सामने आए हैं। Diabetes में जितने भी कारण, diabetes होने के जितने भी कारण होते हैं, उतनी ही तरह की diabetes भी होती है। और ये सारे डायबिटिक पेशेंट दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड होते हैं। फर्स्ट कैटेगरी है टाइप वन, यानी कि insulin डिपेंडेंट diabetes mellitus, और दूसरी कैटेगरी है non insulin dependent diabetes mellitus. इन दोनों कैटेगरीज के आधार पर diabetes होने के पांच कारण सामने आए हैं, या फिर कह सकते हैं कि पांच तरह की diabetes को देखा गया है। इसके बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ये कौन सी पांच तरह की diabetes हैं जिसके बारे में हमें जानना ज़रूरी है। और इसी के साथ आप ये भी जान पाएंगे कि आपकी diabetes कौन से टाइप की है। सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट कैटेगरी, यानी कि type 1 diabetes, जिसको हम insulin डिपेंडेंट diabetes कहते हैं। इसमें हम देखेंगे कि type 1 diabetes होने के कितने कारण हैं और उसके कितने प्रकार हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। It is severe form of diabetes, और इस तरह की diabetes तब डेवलप होती है जब आपका पेनक्रियाज या तो insulin को बिल्कुल भी रिलीज़ नहीं करता है या फिर ब्लड के अंदर बहुत कम मात्रा में insulin को रिलीज़ करता है, जिसके कारण ब्लड, ब्लड में रहने वाले शुगर सेल्स के अंदर नहीं जा पाते हैं और ब्लड शुगर लेवल, ब्लड के अंदर जो शुगर लेवल है वो बढ़ा हुआ रहता है। इस तरह की diabetes में पेशेंट इंजेक्शंस के थ्रू insulin लेता है और अपने शुगर को मेटाबोलाइज करता है। इसमें एक प्रकार काफ़ी देखने के लिए मिलता है जिसको हम बोलते हैं जुवेनाइल ऑनसेट diabetes, जो कि अक्सर चाइल्डहुड या फिर यंग एडल्ट्स के अंदर ज़्यादातर देखने में मिलता है। और इस तरह की diabetes 20 साल की कम, 20 साल से कम की उम्र में अक्सर देखी जाती है। और इस तरह की diabetes होने का मुख्य कारण होता है कि सडनली पेनक्रियाज की जो बीटा सेल्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जो कि insulin बनाते हैं।
Type 1 diabetes में दूसरा प्रकार जो होता है देखने के लिए मिलता है कि काफ़ी सारे लोग जिनको type 1 diabetes है उनको autoimmune डिजीज़ है। In most people with insulin dependent diabetes the immune system is culprit. मतलब जो इम्यून सिस्टम हमें वायरस, बैक्टीरिया आदि से बचाता है वही इम्यून सिस्टम पेनक्रियाज पर अटैक करता है और insulin को प्रोड्यूस करने वाले बीटा सेल्स को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसकी वजह से diabetes डेवलप होता है। And recent research indicates that it takes about 4 to 7 years for this destruction. मतलब इन दोनों प्रकार की diabetes में type 1 diabetes के सिम्टम्स तब तक दिखाई नहीं देते हैं जब तक 80 टू 90% जो पेनक्रियाज के बीटा सेल्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय नहीं हो जाते। तो आपने देखा कि insulin डिपेंडेंट diabetes में दो तरह की diabetes देखी जाती हैं। पहले होती है जुवेनल ऑनसेट diabetes जो कि यंग एडल्ट्स के अंदर देखी जाती है, और दूसरी होती है जो लेटर एज में देखी जाती है कि आपको कोई भी autoimmune डिसऑर्डर है। यहाँ पर अक्सर लोग जो गलतियाँ करते हैं वो ये है कि वो केवल अपना फास्टिंग ग्लूकोज या फिर पीपी ही टेस्ट करवाते हैं ब्लड टेस्ट में, जबकि उनको अपना फास्टिंग insulin भी ज़रूर टेस्ट करवाना चाहिए, जिससे आपको पता चलेगा कि आपका जो बीटा सेल्स है वो कितना insulin प्रोड्यूस करते हैं। और इस फास्टिंग insulin से आपको ये पता चलेगा कि आपको जो आपकी diabetes है वो किस स्टेज पर है। इस कैटेगरी को डिस्क्राइब करने के साथ मैं एक चीज़ आप लोगों को ज़रूर बताना चाहूँगी कि अगर आपके पेनक्रियाज के बीटा सेल्स डैमेज हो जाते हैं तो काफ़ी हद तक ये उम्मीद रहती है कि healthy diet and healthy lifestyle के थ्रू इसको काफ़ी हद तक सपोर्ट किया जा सकता है। And in the food nutrition industry it is proven. इसी के साथ हम बात करेंगे सेकेंड कैटेगरी के बारे में। इसके अंदर कितने प्रकार के diabetes आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। It is called type 2 और non insulin dependent diabetes. It is also called adult onset diabetes और मैच्योरिटी ऑनसेट diabetes. ज़्यादातर ये diabetes 40 साल की उम्र के बाद या फिर कई बार जो एडोलसेंट एज होती है उसमें भी देखी जाती है, लेकिन उस समय पर जो symptoms होते हैं वो इतने माइल्ड होते हैं कि उसको नोटिस करना बहुत ही मुश्किल होता है या फिर वो नोटिस नहीं होते हैं। ये कंडीशन काफ़ी समय तक अनडिटेक्टेड ही रहती है। ज़्यादातर लोगों को type 2 diabetes का तब पता चलता है जब उनके रूटीन यूरिन टेस्ट में या फिर जो रूटीन ब्लड टेस्ट होता है उसमें उनका शुगर लेवल हाई मिलता है।
इस कंडीशन में इनका insulin लेवल जो होता है वो बिल्कुल नॉर्मल रह, बिल्कुल ही नॉर्मल रहता है। तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि बॉडी में insulin तो सही मात्रा में बन रहा है, लेकिन बॉडी के जो बीटा सेल्स हैं वो उसको एक्सेप्ट, बॉडी के जो सेल्स हैं वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। ये कंडीशन type 1 diabetes से बिल्कुल अपोजिट होती है और as a result blood stream में शुगर लेवल हाई रहता है। This phenomena is known as insulin resistance state. ये पूरी तरीके से अब तक नहीं समझा जा सका है कि what causes the cells to become resistant to insulin, लेकिन बढ़ा हुआ वजन और फैटी टिश्यूज़ इसके इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स माने जाते हैं। ज़्यादातर लोग जिनको type 2 diabetes डायग्नोज हुआ है वो लोग अक्सर ओवरवेट होते हैं, इसीलिए type 2 diabetes को कंट्रोल करना और इसको रिवर्स करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। बस इसके लिए अगर व्यक्ति ओवरवेट है तो वो अपने वेट मैनेजमेंट पर काम कर ले और उसी के साथ diabetes उसकी बहुत ही इजीली रिवर्स हो जाती है। This is possible by a combination of appropriate diet, proper weight control and adequate exercise. यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात जो है वो जानने योग्य है कि जो लोग अपने वेट मैनेजमेंट पर काम नहीं करते या फिर इसको नज़रअंदाज करते ही चले जाते हैं, वो बहुत ही जल्दी type 2 diabetes से type 1 diabetes के अंदर एंटर हो जाते हैं। नॉन insulin डिपेंडेंट diabetes, हम फर्स्ट फर्स्ट टाइप की diabetes diabetes की बात करेंगे जिसको हम बोलते हैं Gestational Diabetes. ये एक तरह की टेम्परेरी फॉर्म ऑफ diabetes होती है जो कि pregnancy के दौरान देखी गई है। इसका कारण है कि pregnancy के दौरान एडिशनल insulin जो होता है पेनक्रियाज नहीं बना पाता और pregnancy के दौरान जब ब्लड टेस्ट करवाया जाता है तो ब्लड का जो शुगर लेवल होता है वो बढ़ा हुआ आता है। This is called hyperglycaemia. और इस तरह की diabetes से प्रीवियस हिस्ट्री जो diabetes की होती है उससे कोई भी लेना देना इसका नहीं होता। ये कंडीशन डिलीवरी के बाद नॉर्मल हो जाती है 90% तक, कई बार ये कंटिन्यू भी रहती है। लेकिन जिन लोगों, जिन लेडीज़ को Gestational Diabetes pregnancy के दौरान हो जाती है, 40 साल के बाद उनको diabetes होने का रिस्क हमेशा बना रहता है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि अगर Gestational Diabetes को ट्रीट नहीं किया जाता है तो ये माँ और बच्चे दोनों को प्रॉब्लम में डाल सकते हैं। जहाँ मदर के लिए diabetes होने का रिस्क आगे जाकर बढ़ जाता है, वहीं अनट्रीटेड, अनट्रीटेड Gestational Diabetes में बच्चों को भी आगे जाकर diabetes होने का खतरा बना रहता है। अगर आप Gestational Diabetes के बारे में डिटेल नॉलेज चा-, लेना चाहते हैं तो please write in the comment section, then I will make specific video on it.
नॉन insulin डिपेंडेंट diabetes में दूसरे प्रकार की diabetes होती है जिसको हम Secondary diabetes कहते हैं। इसका मतलब diabetes होने का प्राइमरी कॉज, कॉज जो होता है वो कुछ और होता है, लेकिन as a result sugar level high होता है। Some primary causes of secondary diabetes are pancreatitis, pancreas removal, adrenal और pituitary gland, uh, disorders, certain medications specially high BP and cholesterol etcetera. इन सभी प्राइमरी कॉजेज़ की वजह से diabetes हो जाती है, जिसमें कि आपकी जो प्रीवियस हिस्ट्री है उससे इसका कोई भी लेना देना नहीं होता। नॉन insulin डिपेंडेंट diabetes में तीसरे प्रकार की diabetes होती है malnutrition diabetes. In India it is a special type of diabetes and also called malnutrition related diabetes mellitus in 1995 by WHO. अगर हम माल न्यूट्रिशन diabetes को सही तरीके से और बहुत ही सिंपल वे में समझना चाहें तो अगर शरीर के अंदर न्यूट्रिशन पूरा नहीं है या फिर न्यूट्रिशन में इम्बैलेंस है तो इस तरह की diabetes देखने में आती है। ज़्यादातर ये diabetes उन कंट्रीज़ में देखी जाती है जहाँ पर न्यूट्रिशन के ऊपर पूरा फोकस नहीं किया जाता। तो आपने देखा कि इन दोनों कैटेगरीज में हमें टोटल पाँच तरह की diabetes को देखा है, जिसमें insulin डिपेंडेंट यानी कि type 1 diabetes के अंदर दो टाइप देखे गए हैं। पहला है जुवेनाइल ऑनसेट diabetes और दूसरा है autoimmune डिसऑर्डर। और नॉन insulin डिपेंडेंट diabetes में तीन तरह की diabetes देखे गए हैं, जिसमें है पहली है Gestational Diabetes, दूसरी है secondary cause of diabetes और तीसरी है malnutrition related diabetes mellitus. तो इस तरह इन दोनों कैटेगरीज में हमें टोटल पाँच तरह की diabetes को डिस्कस किया। And again I repeat that जब किसी बीमारी का कारण हमें पता होता है ना, तो उसका जो निवारण होता है वो भी कहीं ना कहीं हमें मिल जाता है। तो फिर मिलूंगी मैं आपको आपके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay healthy and stay tuned with me. Bye.